Hello friends, welcome my YouTube channel Jayanti khambi में फिर से नई वीडियो के साथ। आज मैं आपको चंडी देवी का मंदिर उत्तराखंड की पवित्र व धार्मिक नगरी हरिद्वार में नील पर्वत के शिखर पर स्थित है। जब माता के दर्शन के लिए भक्त लोग जाते हैं तो उसके दो रास्ते हैं। एक तो पैदल पथ है जो तीन किलोमीटर के बराबर पड़ता है माता के दर्शन के लिए। यदि किसी पर पैदल नहीं जाया जाता है तो उसके लिए उड़न खटोला की व्यवस्था है। ये देखिए किस प्रकार उड़न खटोला में बैठकर भक्त लोग बड़ी आसानी से माता के दरबार में जाते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ण करते हैं। उड़न खटोला एक इलेक्ट्रिक बिजली से चलने वाला एक यंत्र है जिसमें एक साथ में चार सवारियां माता के गंतव्य मंदिर की तरफ जाती हैं। जो कमज़ोर हैं, वृद्ध लोग हैं या अपाहिज हैं, वो उड़न खटोला के माध्यम से माता के दर्शन करने के लिए आसानी से चले जाते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो मुझे भी माता चंडी के देवी के मंदिर में जाने का अवसर मिला, तो मैंने भी पैदल पथ ना जा करके उड़न खटोला को चुना, क्योंकि बहुत दूर है यहाँ से हरिद्वार, बार बार वहाँ नहीं जाया था, तो क्यों ना मेरा भी मन था कि मैं भी उड़न खटोला में बैठकर माता के दर्शन करने के लिए जाऊं। तो वैसे चंडी देवी का जो मंदिर है उसकी चढ़ाई मनसा देवी से अधिक है, तो हम उड़न खटोला में बैठ करके माता के दर्शन करने के लिए आए। यह जो मंदिर है देश के धार्मिक स्थलों में से एक माना जाता है। चंडी देवी मंदिर बामन शक्तिपीठों में से एक है। चंडी देवी के दर्शन करने के लिए जो जाता है उसकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है, इसलिए बहुत लोग वहाँ पर जाते हैं। लेकिन नवरात्रों के अवसर पर वहाँ पर बहुत भीड़ रहती है। देश के कोने-कोने से लोग वहाँ दर्शन करने के लिए आते हैं। जब हम वहाँ गए तो भीड़ थोड़ी कम थी, क्योंकि जब हम गए थे तो उससे पहले वहाँ बहुत भीड़ थी, थोड़ी राहत थी। भक्त लोगों का तो तांता हमेशा मंदिर में लगा रहता है। वैसे यहाँ पर वीडियो बनाना के लिए मना किया हुआ है। मैं माता के दर्शन आपको नहीं करा पाया क्योंकि वहाँ पर पुजारियों ने मना किया हुआ है कि माता के वीडियो कोई नहीं बनाएगा, इस वजह से हम माता के दर्शन आपको नहीं कराएंगे। लेकिन मंदिर के बारे में, उसके हर प्रांगण के बारे में आपको अवगत जरूर कराएंगे।
तो माता चंडी देवी का मंदिर, इसका जो निर्माण था अठारह ईस्वी में कश्मीर के राजा सुचेत सिंह ने किया था। लेकिन ऐसा भी माना जाता है कि शंकराचार्य ने भी आठवीं शताब्दी में माता की मूल प्रतिमा यहाँ पर स्थापित की थी और उसका पुनर्निर्माण राजा सुचेत सिंह ने कराया था। तब से लेकर भक्त लोग माता के दर्शन करने के लिए आते हैं। तो आपके मन में यह भी प्रश्न ज़रूर आ रहा होगा कि माता यहाँ पर विराजमान क्यों हुई, कौन सा कारण है जो माता की यहाँ पूजा की जाती है। तो पृथ्वी पर शुंभ और निशुंभ राक्षसों का बहुत बोलबाला था, उन्होंने लोगों को बहुत परेशान किया हुआ था। तो भगवान ने सभी भगवान ने भगवान भोले से प्रार्थना की तो सभी के गुस्से से तेज से चंडी उत्पन्न हुई और उस चंडी ने शुंभ निशुंभ राक्षसों को नील पर्वत पर उनका सर्वनाश किया था। तो देवताओं से उन्होंने वरदान मांगने के लिए कहा तो देवताओं ने कहा कि माता आप इसी पर्वत पर विराजमान हो और जो भी भक्त लोग आपके दर्शन करने के लिए आता है उसकी मनोकामना आप पूर्ण करें। तभी से माता चंडी देवी इस नील पर्वत पर विराजमान है और भक्त लोग जो भी सच्चे मन से माता के दर्शन करने के लिए आते हैं उनकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है। यदि आपको भी वहां जाने का अवसर मिले तो आप हरिद्वार जरूर जाएं। वहां पर बहुत दर्शनीय स्थल हैं, उनमें से आप चंडी देवी के भी दर्शन जरूर करें। आप रेल के द्वारा, बस, किसी के द्वारा भी आप मंदिर में आ सकते हो। यह गंगा के किनारे दूसरी तरफ माता का मंदिर है और जो इक्यावन पीठ हैं शक्ति के, उन्हीं में से एक मानी जाती है। तो इसलिए आप यदि आएँ तो माता के दर्शन करें। पैदल पथ पर जाने में बड़ा ही आनंद आता है। भक्त लोग माता के जयकारे करते हुए चले जाते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें ताकि ऐसी वीडियो सभी तक पहुंच सके। जय माता दी।